अब एक ओवरऑल एक मेंस का एक अप्रोच के बारे में थोड़ा बताइए कि आपने मेंस का ओवरऑल अप्रोच क्या रखा?
मेंस के लिए बेसिक अप्रोच यही रहेगा कि न्यूज़पेपर आपका रामबाण है और न्यूज़पेपर के साथ आजकल जो पेपर आ रहे हैं पिछले तीन या चार साल से 2015 से कहूँगी 2015 से जो पेपर आ रहे हैं वो ये आ रहे हैं कि हमें सीधा का सीधा न्यूज़पेपर में वो मटेरियल मिल रहा है। डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ चीज़ें ऐसी हो रही हैं जो आगे जाके एक क्वेश्चन बना रही हैं और हम लोग उन्हीं क्वेश्चंस को इग्नोर करके हम लोग थियोरी पे जा रहे हैं। आज भी जो क्राउड फेल हो रहा है उसका मेजॉरिटी में आप देखिए वो वो क्राउड रहेगा जो कहेगा कि सीधा सिर्फ हमसे ये पूछिए आर्टिकल ये क्या कहता है या फिर इसकी डेफिनेशन बताइए। उनको बोलिए कि थोड़ा सा मोल्ड होइए, फ्लेक्सिबिलिटी लाइए, चीज़ें स्टेबल नहीं बिल्कुल थोड़ी सी, because UPSC जो चाह रहा है वो चाह रहा है कि फ्लेक्सिबल माइंड्स चाह रहा है, वो नहीं चाहता कि सब कुछ रट्टू तोता आ जाए हमारे पास। तो अगर आपका थॉट प्रोसेस वहाँ पे चल रहा है, आप अपने आप से क्वेश्चन डेवलप करिए कि क्या चाहिए, कैसे चाहिए। मेंस में मेरा पेपर वन था, पेपर हिस्ट्री, ज्योग्राफी। ज्योग्राफी में एन के अलावा मैंने मेंस के लिए कुछ नहीं किया। मैप और एन और न्यूज़पेपर, ये तीन चीज़ें रही हैं। और हिस्ट्री मेरा ऑप्शनल था तो इसलिए। सोशोलॉजी में भी अगर टॉपिक्स उठाएं तो वो न्यूज़पेपर ने सब कुछ पूरा किया है, न्यूज़पेपर के अलावा कहीं नहीं देख पाई मैं। And next was polity and economics. Economics के लिए डेफिनेटली ऑनलाइन एक uh, वो आती है वीडियो लेक्चर्स मृणाल के, तो मैंने वो रेफ़र किए थे। एंड पॉलिटी के लिए न्यूज़पेपर और Laxmikanth. Third was world affairs, international issues, तो उसके लिए एक मैगजीन आती है वर्ल्ड फोकस। बस वो World Focus was very exhaustive magazine, उसके अलावा वर्ल्ड के लिए कुछ ज़रूरत नहीं है। तो बिल्कुल सर, तो उसके नोट्स बनाते जाइए साथ साथ, because हर बार अलग टॉपिक्स आते हैं।
वो तो अपने आप में कंप्लीट है उसमें। गवर्नमेंट के सोर्सेज जो हैं, ये reports हैं, उसके बारे में आपकी क्या राय है?
Government they are very useful sir. जैसे अपना योजना अब पूरा अर्बन का बता देगी और कुरुक्षेत्र पूरा रूरल बता देगी। Then इन दोनों के ऊपर बहुत कुछ, सब कुछ आपके आंसर राइटिंग मेंस के इसमें रिलाई करते हैं। डेफिनेटली फिर प्री का यहीं से ही निकलता है। आ, योजना कुरुक्षेत्र हो गया, then उसके बाद फाइव ईयर प्लान्स आ गए अपने, जो हम इकोनॉमिक सर्वे पढ़ते हैं, तो इनका एक बार फाइनल जो जिस्ट आती है उसको ज़रूर करें।
अच्छा, इंटरव्यू जो है, चूँकि एक ही इंटरव्यू दिया और आपने एक ही ने फाइनल कर दिया आपने, ठीक है, तो वो आपको क्या लगता है सिविल सर्विसेज पर्सनालिटी टेस्ट में क्या चेक करते हैं लोग?